हेलो दोस्तों, एक बार फिर आप सभी के बीच में आ गया हूँ। हिंदुस्तान इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड में वैकेंसी आई हुई है, उससे जुड़ी कुछ अपडेट लेकर आ गया हूँ। जैसे कि ये अप्लाई करने के लिए आपको क्वालिफिकेशंस क्या चाहिए और सीट कितनी है, इसके लिए फ़ीस कितना देना होगा और कैसे इसका प्रोसेस क्या है, आप एग्ज़ाम कितने कैसा आएगा, एग्ज़ाम किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, इन सभी के बारे में फुल डिटेल्स आपको बताऊंगा, साथ ही में दिखाऊंगा कौन-कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर पाएंगे और इसके लिए कितनी आपको एज होनी चाहिए, इन सभी के बारे में फुल डिटेल्स आपको बताऊंगा और स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, हिंदुस्तान इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, यहाँ लिखा है link to apply online will be avail from तीस मई दस बजे से टिल भी बारह जून, यानी कि आप बारह जून तक अप्लाई कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को। हिंदुस्तान इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड में जो वैकेंसी आई हुई है वो आप बारह जून तक अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन कौन-कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर पाएंगे इसके बारे में देखिए, यहाँ डिटेल्स आपका लिखा है post qualification and trade as follow. यहाँ लिखा है डिप्लोमा टेक्नीशियन मैकेनिकल के स्केल डी ए छः और टोटल वैकेंसी उनतीस है। Diploma in engineering mechanical के स्टूडेंट अप्लाई कर पाएंगे। Diploma technician electrical electronics and instrumentation, इनके सत्रह पोस्ट है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। जो स्टूडेंट पॉलिटेक्निक किए हैं और वो स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो इलेक्ट्रिकल के हों चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स के हों, ठीक है। फिटर स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं जो आईटीआई से किए हुए हैं, वो भी उनकी टोटल पोस्ट एक सौ पाँच है। और आपके इलेक्ट्रीशियन स्टूडेंट की छब्बीस पोस्ट जारी की गई है, जो कि छब्बीस पोस्ट है। और ऑपरेटर मैकेनिस्ट की दो पोस्ट है, वेल्डर की एक पोस्ट है और ऑपरेटर मेटल वर्कर के दो पोस्ट है। टोटल एक सौ बयासी पोस्ट जारी किया गया है। और नीचे स्क्रॉल करके देख लेते हैं आपके ओबीसी कैटेगरी के लिए क्या छूट दी गई है कुछ की नहीं। और नीचे स्क्रॉल करके देखिए, इसमें आइडेंटिटी डिजेबिलिटी फॉर पोस्ट के लिए यहाँ मेंशन किया गया, इसको आप पढ़ लीजिएगा। मैं बाकी सिर्फ इम्पोर्टेंट्स नोटिस के बारे में बता रहा हूँ, इम्पोर्टेंट्स चीज़ों के बारे में बता रहा हूँ। अब आ जाता है आपके मार्कशीट में, चाहे ओबीसी हो चाहे एनसीएल हो चाहे ईडब्ल्यूएस चाहे यूआर के स्टूडेंट सिक्सटी परसेंट से अबव होगा तो वो स्टूडेंट अप्लाई करते हैं। साथ ही में एस सी एस टी के फिफ्टी परसेंट से अबव हो तो वो स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। कैटेगरी एज लिमिट की अगर बात की जाए, एज लिमिट में आपके एस सी एस टी के पाँच ईयर्स के छूट दी जाएंगे। साथ ही में O B C N C L के लिए तीन वर्ष की छूट दी जाएगी और पी डब्ल्यू डी से जो बिलोंग करते हैं उनको दस साल का छूट दिया जाएगा, ठीक है। और ई डब्ल्यू एस स्टूडेंट अट्ठाईस साल के हों तो वो अप्लाई कर पाएंगे। और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो और नीचे बहुत सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन से दी गई हैं। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट के पिताजी ए, क्या होता है कि एक्स सर्विस मैन होते हैं तो वो स्टूडेंट तो ऐसे ही कर सकते हैं, उनके लिए कोई इशू नहीं है। पोस्ट जैसे कि मिनिमम बेसिक पे कितना रहेगा यहाँ दिया हुआ है, ऑपरेटर के बाईस हज़ार और, और मिनिमम आपके तेईस हज़ार रुपये रहेंगे डिप्लोमा टेक्नीशियंस के, ठीक है। अप्रॉक्स छियालीस हज़ार रुपये आपके पर मंथ के इनकम होंगे। H R A D R A medical allowance per rules, personal air allowed company quarter will be not eligible to payment H R A, यानी कि पेमेंट नहीं करेगा, D A H R A allowance वगैरह मेडिकल वगैरह के लिए अलाउंस नहीं दिएगा और इसको आपको खुद देखना होगा, ठीक है। और some amount per month towards medical eligibility to meet to medical expenses both in the parent and the out parents based the self certificates in the including the amount. पंद्रह सौ रुपये आपको दिए जाएंगे पर मंथ के हिसाब से मेडिकल फैसिलिटी में। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर रहे थे तो ये आपके exchange employment H A L B C will be based on their performance written test with be conduct at Bangalore. No T A D A will be paid candidate attending the written test. इसमें आपको बताया जा रहा है कि आपके रिटन टेस्ट कराया जाएगा, साथ ही में एच आर ए वगैरह नहीं दी जाएगी, ठीक है। और नीचे स्क्रॉल करके हम अगर बात करें तो कब से कब तक अप्लाई कर पाएंगे इसके बारे में भी देख लेते हैं। मेडिकल एग्जामिनेशन आपके कराए जाएंगे। हाउ टू अप्लाई, अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए आपको ऑफिशियल साइट पे जाके अप्लाई करना होगा और इसमें डॉक्यूमेंट्स वगैरह देना होगा, कब तक कितने क्या करने हैं। अप्लाई करने के लिए जैसे कि देख रहे हैं the online application link is open तीस मई 2024 और टू बारह जून 2024 तक आप अप्लाई कर पाएंगे। वहीं बात करें अगर सैलरी की, सैलरी तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि सैलरी आपको लगभग छियालीस हज़ार रुपये के आसपास दी जाएगी और ऑपरेटर के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनको चौवालीस हज़ार पाँच सौ चौवन रुपये पेड की जाएगी। तो दोस्तों सैलरी भी अच्छी खासी है और इसके लिए आपके टैलेंट की ज़रूरत है। अगर आपने कहीं एक आध दो साल का एक्सपीरियंस है तो और अच्छी बात है, अगर एक्सपीरियंस नहीं है तो भी फ्रेशर में आप अप्लाई कर पाएंगे। अगर किसी स्टूडेंट को कोई और डाउट होता है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। नई नई अपडेट आपको ansh study guru के माध्यम से मिलता रहेगा। चलिए आज के लिए फिलहाल इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, ओके, ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।